नमस्कार दोस्तों में बिशेक आप सभी के स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल डीजे गुरू जी में दोस्तों आज मैं आप सभी के लेके आया हूँ 12 इंची 100 वाट के स्पीकर के पार्ट्स और यहाँ पर दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही जादर इंट्रस्टिंग होने वाले क्योंकि मैं आप सभी को आज प्रॉपर एक एक पार्ट के बार में डीपली समझाने वाला हूँ और आज हमारे पास है ये तीन टाइप की कोन है 100 वाट के लिए दो टाइप के हमारे पास कॉइलर दो तरह की मैगनेट है आज मैं आप सभी को प्रॉपरली बताऊंगा किस तरह से आपके लिए कौन सी कॉइलर कौन सी कौन साही है आपके बजट के नर कौन सी मिल जाती है और मैं को 100% एकीन है आज की वीडियो आप सभी को बहुत जादा पसंद आने वाली है तो दोस्तो अगर आप लोग हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज दोस्तो सपोर्ट करना चैनल को सब्राइब करना वीडियो को लाइक को शेर कर देना तो चले दोस्ताब्स की वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले में आप सभी को मैगनेट दिखा रहे तो मेरे पास मैगनेट दो टाइप की है दोनों मैगनेट सेम है और कुछ फरक है उसमें वह मैं आपको बता रहता हूँ यहाँ पर हमारी मैगनेट आ गई है अब यह मैगनेट आप देख सेके 20 mm की है चार्ज करके आपको मिलेगी 275 रुपे की और एक मैगनेट हमारी यहाँ पर रहती है यह भी सेम हमारी 275 रुप आता है कुछ लोगो प्लेन पसंद आती है यह 100 वाट की मैगनेट आपको चार्ज करके मिल जाती है 275 रुपे की मैं प्राइस ऊपर लिख दूँगा अब यहाँ पर आता है फ्रेम के ऊपर आप लोग फ्रेम देख सकते हो 12 इंची में जो फ्रेम हमारा आइरन के अंदर है और यह फ्रेम हमारा 120 रुपे का है तो इसको आप लोग देख सकते हो अब आगे मैं आप सभी को बताता हूँ जो हमारी कोईल मिलती है अब यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बता है हमारा पास दो टाइप की कोईल है तो इधर आप लोग को देख सकते हो अब फरक इसमें क् कोल किया यह कोईल भारी है 40 रुपे की हो गई है 60 रुपे की हो गई अब आगे मैं आपको दिखाता हूँ को अब क्वालिटी में बताऊंगा मिली डिफरेंस क्या आता है तीन तरह के हमारी कोन आ गई है एक दो और तीन सबसे पहली कोन यह हमारी है यह बेसिकली हमारी हों गई अगर हमारी इंटरस्ट्री की लाइन में हो तो शिवा की कोन हमें मिलती है यह 120 रुपे की तो यहां पर क्वालिटी का फरक होता है कोन में और कॉइल में अब इनसे फरक क्या आता है आपको साउंड में बहुत अच्छा फरक देखने को उनको मिलेगा अगर आप अ यह dual cone बोलते हैं यह dust cap का भी काम करता है dual cone हमारा होता है हमारा cone के उपर लग जाता है suppose यह हमारी cone है और इसके उपर हमारा ऐसे लग जागर coil हमारी निकलेगी तो इस type से यह आपको कुछ मिलेगा लगने के बाद तो यह हमारा dual cone है यह भी आपे 5 रुपे का मिलता है अब main चीज आगे है हमारा spider यह हमारा cotton का spider है और imported है काफी अच्छी quality का है यह आपको 10 रुपे का मिल जाता है और यहाँ पे दोस्तों अब आते हैं terminal तो basically 100 watt की speaker होते हम उनमें tag use करते हैं आप लोग यह देख सकते हो tag होता है plus minus लिखा वो tag है तो यह हमारा tag और जो हमारा lead wires होते ह हम जो lead wire होते हैं हलकी quality का use करते हैं लेकिन मैं यहाँ पे आपको यह वाला दिलवारों आप लोग देख सकते हो जो color coding के साथ हमें मिलता है और एक pair मिल जाता है और यह tag के साथ यह हमें 15 रुपे का पड़ता है तो अभी basically जो total जो parts है हमारे इनका जो price बना magnet आपकी choice है कोई PCV ले लिजी अपने budget के according जो मैंने आपको minimum जो कौन 30 रुपे वाली है 40 रुपे वाली कोई के साथ जो पूरा हमारा set बनता है एक speaker का वो हमें दोस्तों मिल जाता है 500 रुपे का खाली parts लेकिन अगर आप यही speaker आप यहां से बना बनाया लोगे तो वो मैं आपको बता जाता है quality के अगर आप दूसरी coil लोग या कौन लोगे तो थोड़ा सा difference आजाएगा और यहां पर बात करें अगर आप बना बने speaker लेना चाहते हो यह मैं उन्हें लोगों को बता रहा हूं जो आगे आगे रिसेल करते हैं अगर बना बने speaker लेना चाहते हो तो 20-25 पीस लो ताकि वो बना के आपको दे सके एक दो पीस बना के कोई नहीं देता एक दो पीस के पार्ट भी कोई नहीं दे पाता तो अगर आप बिजनिस स्टाट करना चाते हैं पार्ट का तो मैं आपको एक चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करें मैं आप सभी के लिए इस पीकर इस पर पार्ट से लिए लिए के आता रहता हूं तो दोस्तों मैं आप से मिलता हूं अगली वीडियो में